आज की वीडियो में मैं आपको 446 के factors निकालना सिखांगा factors निकालने के लिए आपको check करना पड़ेगा कि 446 की संक्या से दिवाइड हो रहा है और कितने बार में डिवाइड हो रहा है दोनों ही 446 के factors होएगे तो 1 से डिवाइड करके देखते तो तो यह 446 टाइम में ही जाएगा तो जिससे डिवाइड हुआ जितने बाहर में डिवाइड हुआ दोनों ही 446 के फैक्टर से इसके लावज 2 से भी जाएगा 223 टाइम में तो 2 and 223 भी 446 के फैक्टर सुए इस तरह से 446 के टोटल 1,2,3,4 फैक्टर निकल के आए और अगर आपको 446 के फैक्टर की वीडियो अच्छे से समझ में आई हो तो प्लीज भेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले